हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल real health care में। आज हम लोग बात करने वाले हैं कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन होने का क्या क्या कारण हो सकता है, कैसे जाने कि आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन है। तो इस पर हम लोग detail में बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपसे कोई भी detail मिस ना हो। अगर आपने हमारा previous video नहीं देखा है जिसमें मैंने बताया है कि आप किस एज से वियाग्रा या टेडलाफिल टैबलेट लेना स्टार्ट कर सकते हैं, तो अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके ये वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं इरेक्टाइल डिसफंक्शन क्या होता है। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो मैं बता दूं, अगर संबंध बनाने के दौरान आपके लिंग में हार्ड इरेक्शन नहीं आता है या आप अपने इरेक्शन को मेंटेन नहीं रख पाते हैं या कभी इरेक्शन आता है कभी नहीं आता है, तो ये इरेक्टाइल डिसफंक्शन के कारण हो सकते हैं। अगर आपके लिंग में ब्लड फ्लो अच्छे से नहीं हो रहा है तो आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो चलिए मेन रीज़न को जानते हैं जिससे आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हुआ है या हो सकता है। अगर आप केयर नहीं कर रहे हैं तो लेते हैं फर्स्ट रीज़न को, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन लेवल। आजकल के लड़कों में ये सबसे कॉमन कारण होता है। उनका टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल लो होता है जिससे उन्हें इरेक्शन में प्रॉब्लम आने लगती है। टेस्टोस्टेरोन को सेक्स हार्मोन भी कहते हैं। यह हार्मोन आपके लिंग में इरेक्शन से लेकर आपके लिबिडो और डिज़ायर को हाई करता है, जिससे आपको हाई परफॉर्मेंस मिलती है और आप संबंध बनाने का पूरा मज़ा ले पाते हैं। तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का लेवल कम होना भी इरेक्टाइल डिसफंक्शन का रीज़न हो सकता है। सेकेंड रीज़न, कार्डियोवास्कुलर डिजीज़। अगर आपको हार्ट की प्रॉब्लम है, हार्ट स्ट्रोक आ चुका है, हार्ट का रिदम एबनॉर्मल है, कभी ज़्यादा या कभी कम होता है, आर्टरीज में कोई ब्लॉकेज आ गई है या हार्ड हो गई है, हार्ट के मसल्स हार्ड हो गए हैं या वीक हो गए हैं, या आपके हार्ट में कोई इन्फेक्शन है, तो आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो सकता है, क्योंकि ये ब्लड फ्लो को लिंग में ठीक से फ्लो नहीं होने देता है, जिससे इरेक्शन मिलने में प्रॉब्लम होने लगती है। थर्ड रीज़न, डायबिटीज़। अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम बिल्कुल आ सकती है, क्योंकि आपकी बॉडी इनफ मात्रा में इंसुलिन नहीं बना पाती है। इंसुलिन वो हार्मोन होता है जो आपके ब्लड से शुगर को मूव करवाता है। तो इंसुलिन नहीं बनने के कारण शुगर की मात्रा ब्लड स्ट्रीम में बढ़ने लगती है और इतना ज़्यादा शुगर आपके नर्व्स, आइज़, किडनी और साथ ही दूसरे ऑर्गन को भी डैमेज करने लगता है। तो हाई शुगर इरेक्शन में प्रॉब्लम करता है, लिंग में ब्लड फ्लो नहीं होने देता है, जिससे आपको इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम हो सकती है। फोर्थ रीज़न, हाइपरटेंशन या हाई ब्लड प्रेशर।
हाई बीपी इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का मुख्य कारण है, क्योंकि ये आपकी आर्टरीज को डैमेज करता है, जिससे आपकी आर्टरीज हार्ड होने लगती है और काफ़ी नैरो हो जाती है और ब्लड फ्लो एकदम धीरे होने लगता है और लिंग में प्रॉपर तरीके से ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है, जिससे इरेक्शन में प्रॉब्लम आती है। और कम ब्लड फ्लो इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के साथ साथ हार्ट अटैक या हार्ट फेलियर का भी कारण बनता है। इसलिए हाई ब्लड प्रेशर से बचना है या इसको मेंटेन करना है। Fifth reason, high cholesterol. Cholesterol blood stream में वैक्स की तरह फैटी सब्सटेंस या पदार्थ होता है। हमारे बॉडी में दो तरह के कोलेस्ट्रॉल होते हैं, गुड कोलेस्ट्रॉल जिसको एचडीएल कहा जाता है और दूसरा बैड कोलेस्ट्रॉल जिसको एलडीएल कहा जाता है। अगर आपके ब्लड स्ट्रीम में बहुत ज़्यादा एलडीएल यानी बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो आर्टरीज ब्लॉक होने लगती है, उनमें अच्छी तरह से ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है और इसी कंडीशन की वजह से लिंग में प्रॉपर ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है और आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम होने लगती है। हाई कोलेस्ट्रॉल आपकी बॉडी में इफेक्ट डालता है, जिससे आपकी बॉडी ब्लड स्ट्रीम में प्रॉपर तरीके से नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज नहीं कर पाती है, जिससे इरेक्शन मिलने में या इरेक्शन को मेंटेन करने में प्रॉब्लम होती है। तो आप अपने कोलेस्ट्रॉल को भी मेंटेन करके इरेक्टाइल डिस्फंक्शन से बच सकते हैं। सिक्स्थ रीज़न, ओबेसिटी। मोटापा भी रीज़न हो सकता है इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का, इसलिए अपने वेट को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है अगर आप हेल्दी सेक्स लाइफ चाहते हैं तो। मोटापे में आपके पेट के नीचे टिश्यू स्टोर होने लगता है, जिससे ब्लड फ्लो ना होने के कारण इरेक्शन में प्रॉब्लम होने लगती है। सेवेंथ रीज़न, किडनी डिजीज। अगर आपको किडनी की प्रॉब्लम है तो आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम बिल्कुल हो सकती है। किडनी को हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है, तभी आपकी बॉडी हेल्दी रहती है। किडनी का काम वेस्ट प्रोडक्ट को फिल्टर करना होता है, आपके ब्लड से एक्सेस वाटर और इम्प्योरिटी को बाहर करना होता है और ये टॉक्सिन ब्लाडर में स्टोर होती है और यूरिन के द्वारा बाहर निकल जाती है। एट्थ रीज़न, इंक्रीज्ड एज। उम्र बढ़ना भी इरेक्टाइल डिस्फंक्शन का कारण हो सकता है, क्योंकि उम्र के साथ साथ आपकी बॉडी टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को नहीं बना पाती है, जिससे आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम होने के साथ साथ आपका लिबिडो और डिज़ायर भी लो होने लगता है। इसलिए रेगुलर एक्सरसाइज के साथ साथ डाइट का भी ख्याल रखिए। Ninth reason, stress, anxiety and depression. ये तीनों इरेक्टाइल डिस्फंक्शन के मुख्य कारण हो सकते हैं, क्योंकि इसके कारण आपके हार्मोन इम्बैलेंस होने लगते हैं। इससे आपका लिबिडो और डिज़ायर लो होने लगता है, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन भी इम्बैलेंस हो जाता है। इसलिए हैप्पी रहने के साथ साथ स्ट्रेस फ्री भी रहना बहुत ज़रूरी है। Tenth reason, relationship problem. Relationship problem अपने पार्टनर से झगड़ा, इरिटेशन, शक, एक दूसरे से बोर हो जाना, टाइम ना देना, ये सारे कारण स्ट्रेस और टेंशन के साथ साथ आपको डिप्रेशन में भी ले जाते हैं, जिससे आपकी सेक्सुअल लाइफ पर भी प्रॉब्लम आने लगती है। इलेवेंथ रीज़न, अदर मेडिकेशन। कई बार अगर आपकी दूसरी बीमारी की मेडिसिन चल रही है, जैसे हाई ब्लड प्रेशर या डिप्रेशन, या कोई और प्रॉब्लम, तब भी आपको इरेक्शन में प्रॉब्लम आ सकती है। ट्वेल्थ रीज़न, स्लीप डिसऑर्डर। अगर आपको ठीक से नींद नहीं आती है या आप पूरे आठ घंटे नींद नहीं लेते हैं तो ये रीज़न भी इरेक्शन का कारण बन सकती है। थर्टींथ रीज़न, आप बहुत ज़्यादा अल्कोहल पीते हैं या टबैको प्रोडक्ट का यूज करते हैं तो आपको इरेक्शन में प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये आपके ब्लड वेजल को डैमेज करने के साथ साथ आपके नर्व को भी डैमेज करता है। फोर्टीनथ रीज़न, अगर आपको पार्किंसन प्रॉब्लम है, ये न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर होता है जिसमें आपके ब्रेन में मौजूद सब्सटेंस डोपामिन प्रोड्यूस नहीं हो पाता है। ब्रेन में एक पार्ट होता है जिसको जिसको सब्सटेंशिया नाइग्रा कहते हैं, वो सेल डैमेज होने लगता है जिससे डोपामिन का लेवल रिड्यूस होने लगता है। डोपामिन से आपकी बॉडी के मूवमेंट अच्छे से हो पाती है, आपके मसल्स अच्छे से वर्क करते हैं। तो डोपामिन 60 से 80 परसेंट घटने के कारण पार्किंसन प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो जाती है। पार्किंसन प्रॉब्लम में आपकी स्मेल करने की क्षमता कम हो जाती है, वॉइस चेंज हो जाता है, एसिडिटी हो सकती है, कपकपी होने लगती है, आपका मूवमेंट धीमा हो जाता है। इसके साथ ही आपको इरेक्शन की भी प्रॉब्लम हो सकती है। फिफ्टींथ प्रॉब्लम, मल्टीपल स्क्लेरोसिस। इस प्रॉब्लम में सीएनएस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर इफेक्ट डालता है। आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर होने लगता है। इसमें आपके हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, आपके मसल्स वीक हो जाते हैं, आइज़ में प्रॉब्लम आने लगती है, स्लीप प्रॉब्लम होती है, चबाने और निगलने में प्रॉब्लम आती है, यूरिन पर कंट्रोल नहीं हो पाता है। तो ये भी रीज़न हो सकते हैं इरेक्शन ना आने के। सिक्सटीन्थ रीज़न, अगर आपके पेल्विक एरिया में कोई डैमेज है या सर्जरी है तब भी आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम हो सकती है। सेवनटीन्थ रीज़न, पेरोनिस डिजीज। इस प्रॉब्लम में पेशेंट को इरेक्शन आने में और इरेक्शन को बनाए रखने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि इसमें लिंग में टेढ़ापन आ जाता है जिससे इरेक्शन बहुत ज़्यादा पेनफुल होता है और आपको सेक्स करने में प्रॉब्लम होने लगती है। तो आपने सारे रीज़न को जाना जिससे आपको बच के रहना है या अच्छे से क्योर करना है ताकि आपको कभी भी इरेक्शन की प्रॉब्लम ना हो, आपकी सेक्स लाइफ हेल्दी रहे। तो होपफुली आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और लाइक ज़रूर कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट बनाने का। और हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस करके ऑल को सेलेक्ट करें ताकि हमारे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट कीजिए, मैं उसके आंसर ज़रूर दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.